बहुत अच्छा बीजेपी का चल ला है पोजिशन हां कि सपाय बसपाय भासपाय भीड हर पार्टी में होती है इस बार हम लोग तो बिजेपी के ही वोड़ देने वाले हैं हम लोग कोई परसानी नहीं है अब मेरे ठपा लगाने से अगर ठपा लग जाय तो भाई अजी ठपा लगा देते हैं और जो पड़ेगी इस बार फिर से भासपा कोई पर दूरी तो भी बड़ा है जो लेवाद हाई सो तीन सो में काम करते था चार सो पांसो रुबे ले रहे हैं तो भाई बीजेपी वाले ह एक परसंट दो परसंट तो उसको कोई नहीं रोक पाएगा किसी की भी सरकार हो परवर्तों तो हुआ है आपका अरे पहुत परवर्तों लोग को अपने कमाने खाने से मतलब है कि क्या सुविदा मिलेगी तो थोड़ी मांगाई बढ़ेगी दोस्तों नमस्कार और आप देख रहे हैं न्यूजबकेट और आप लोगों के साथ मैं कुल्दीप हम उस जगह पे इस समय खड़े हैं कि एक डेक डालेंगे तो रुहनिया विधान सभाव में चले जाएंगे और दूसरा डेक डालेंगे तो सीवपूर विधान सभा छेत् दीट्र में भी खड़े हैं लेके यहां पे लोग आये हुए हैं चाए-पीना तो चलता ही रहता है काम की चलता रहता है कोस्कोर में कॉछ करने के लिए को पला सभा सा जाणने की कोशिस करें कि जनता का क्या मिजञाज है चुनान को लेकर जिस तरीके से भारी-घरकंप लेकिन सबसे दिल्चस्प बात यह है कि आम आधि पाटी भी किसी कम से नहीं है वह अभी अपने जाड़ू दिल्ली से लेकर चले आए हैं अब देखना यह होगा कि बनारस में जाड़ू कहां तक लग पाती है ठीक है यह तो बात कहने की होती है लेकिन हम थोड़ा सा सबसे बात करते हैं पेट्रोल 95 रुपया है उस पे क्यों नहीं बात करते हैं जेल महांगा हुआ तो किसानों का फायदा हुआ उससे सरसो महांगा होई किसान का प्राफिट नहीं हुआ उसमें और बीच वाले कहां जाएंगे मजदूरी तो भी बड़ा है जो लेवर्ट हाई सो तीन सो में काम करते थे चार सो पान सो रुबे ले रहे हैं तो कितिना दिन काम करता है किसी की घर अगर बनता भी है तो बहुत बनता है तो दस दिन ब कि इसानरेगा है उन्हें किसे का मकान हो रहा है किसी क्या कुछ हो रहे है हमेशा कम मुढ है उससा बात नहीं है कि पर द्रफ़जगार रहे है तो क्या मूट है इस बार के चुनाओं वे बहुत तारे परिवर्तन देखने को मिला है जिस तरीके से लखनव में आप देखे कि स्वाति सिंग का टिकट कटने के बाद महिलाओं में आकरो से क्या कहेंगे नहीं होई तो गया सिलेंडर को लेकर था लेकिन उसमें हो गया फिर संसोधन हो गया जिसके हुझे से फिर समय संतुष हो चुकी है उनको खुले मार्केट में चल रही है गुंडाराज नहीं है अच्छा मैलाओं का सोसल नहीं हो रहा है इस सब्सक्राइब भाजपास से तो फ लगाने जा रहे हैं इतना मूड में कैसे हैं इस बार तो परिवर्तन चाहरा है किस बात का परिवर्तन तो हुआ ही है आपका लोग इतनम परिशान है को लेकर देखिए अचा है जब सामाजिक महावल बदलता है तो कुछ लोगों परसानी होती है कि तो वही है तो आपके लिए महाँगारी नहीं है जब सरकार के पास जो अता है धन जो इन्वेस्ट करती है तो कोई जरूरी नहीं है कि चारों तरब उसका ध्यान हो तो हो सकता है कि अभी तक रोजगारी प्रधान नहीं हो सकता है परिवर्तन में थोड़ा सा परशानी सप्पों होती है क्या मूड है सर बीजेपी यानी है सप्पा का क्या स्तर्थ रहेगा सर सप्पा सो से क्रास नहीं जाएगा नीचे रहेगा उपर नहीं जाएगा अब समझ लेजे कि हर पार्टी वहीं चीज है इसलिए करें ना तो यह हुआ देखिए हम यह बता रहे हैं कि सपाय भासपाय भीड हर पार्टी में होती है हर पार्टी में भीड है लोग सब को सुनने जाते हैं कौन क्या कर रहा है लेकिन और जो पड़ेगी इस बार फिर सिभासपा कोई पड़ ने कहे थे किसानों के आए दुगुनी करने के लिए 2022 में लेकिन जो बजट आया है किसानों के लिए बहुत निरासार रहा क्या बहुत ओपर निचे होता रहता है घाजपा जो भी कर यह बनया खरी है बिलकुल पहुत बनया कर रहे है और जहां था बेरोजगारी की सवाल पूछ रहा है है बेरोजगारी कोई भी सरकार आजा हिंदुस्तान से खतम नहीं कर सकता कारण यह है कि अबादी जो है हिंदुस्तान की यह बताई आपकी बात सही है सबको रुजगार नहीं मिल सकता है लेकिन सारे जो लड़के पढ़ लिख रहे हैं उनके लिए कोई विवस्था होनी चाहिक नहीं बना पा रही है कहा नहीं बना आप देख रहे हैं कि अलहाबाद प्रयाग राज में लड़के को हास्टल में पीटा गया आज कोई लोग ऐसा जाते हैं प्रियंका जादी से बात करते हैं अपको जैसे अब डबल इंजन की सरकार है जो थोड़ा बहुत हो रहा है उसको कोई जांच हो रही है बागी कोई रोक नहीं सब्सक्राइब भूट तो होना ही होना है लेकिन जो मुद्दे यूपी में उठाए जा रहे हैं यहांने ना है यह मानना है न कि यूपी बदलाव चालू हो रहा है तो फिर सुभाविक है थोड़ा मेहनत करते हैं अपने रोजी को चलाने के लिए क्या मूण है भी यह इस बार के चिनाव में इस बार हम लोग तो बिजएपी के ही वोट लोग को कोई परसानी नहीं है। हैं आपको लगता कि प्राइबीट काम करते हैं, इसने कैसे तँम बढ़ जायेगा। जैसे पहले कोई भी कामका जो 100 रूपया होता था अब 140-500 भी मिलता है इसलिए हम लोग को कोई दिक्कत परसाई नहीं है परिवार में कुल कितने लोग हैं इसलिए हमारे परिवार में साथ लोग है यह बताईए कि जब साथ लोग है ने अडर काम क् Tuya okay जो कर रहे हैं कि सिच्चा भी महंडा हो गया है कि मैंटीकल भी महंग हो गया है इसिच्चा के साथ हमलोग के साहरे कर रहे सार लाजों के लिए कर 12–8 गनटा लाइन मिलती है इसमें 22 गनटा लाइन मिलती है जैकि आहले के साहरे हम लोग बढ़ गया है और सुभीदा होगी तो और चीज बदा रहे हैं जो वल्व हम 208 से 500 वाट के जलाते थे अब दस वाट के बारे वाट के फिर भी बिजली के बिल उतना ही आता है यह कर्मे आजार पे पंदर सो दो हजार रुप आ रहे हैं इस पे आप क्या कहेंगे सर सुभीदा समान भी यूज कर रहा है विल कल भी हम दो अड़ाए 300 भरते थे आज भी वह तीन साड़े 300 गुलम समभरते सो होगी दिक्कत नहीं बिजली हमको 22 गंटा प्रयाप्त मिलती है उसमें हम लोगो साथ से आठी गंटा बिजली मांगा भी तो नहीं थी सुभीदा मिलेगी तो थ इस वार किसको ठपा लगाने जा रहा है अपलों हम मेरे ठपा लगाने से अगर ठपा लग जाए तो भाई अजी ठपा लगा देते हैं यहां पर सारे लुग कर रहे है कि हाजपा सरकार बिहतरीन है यह अलग-अलग सब का सोच है जिसके पास जिलेर का पैसा है उसके लिए दो सारे की लोग गया है इन लोग करता है जोल्ग कर लोग का रहे हैं यह तो जानता डिसाइट करेगी ना अब आप हम लोग यहां के लोकल है लोग का जो चेतर रहाता है सीपूर विधान सबाद चेतर है यह जो है अब यह तो चुनाव हो गया है कि गर्मी सांत कर देंगे तो भाईया हम लोग है रोजगार पर बात करने पर तो सिदेत और पर जबाब से बात के है आप जिते हैं सब 40 kB हैं कोई वकला का कोई मतलब है हम लोग है युवा है थिक अन् Entwicklung को चाहिए ना सरकारि नौकरीं हम लोग को चाहिए हम लोग का उम्र है अब भया जो अंकल जी से आप लोग बात किया है 40 के उपर लोग खुदर चले गया है तो यह नियों रोजगार के आप तो जैसे एकदम लग रहा है भाजपा के एकदम सिंबल में है क्या कहेंगे जो आपका गेट अप है एकदम लग रहा कि भाजपा के पूर्ण दिवाने हैं हम कहां है इसको छप्पा लगाने जा रहे हैं इस वार ठप्पा किसको लगाने जा रहे है हम लोग को अपने कमाने घाने से मतलब है कि क्या है कि मेहीं तो बात बात की बात है वंदर की बात है क्या अबिक्या है अरे देखकर मदर यह माँद बोली है दर याव मूट में था कि बनार्सी का जो घुलगुला कर पान्द खाकर बोनेका भी जाज होता है तो लग को सब्सक्रों अखिली सब्सक्राइब लोग कर रहें कि सबस्ता है पता दीजिए उनलों को जो लो सून रहें आपको सबस्ता है महांगाई पे इस वार धरसाई हो जाएगी भीजेपी आरे देख रहें कि लेंडर जो है यह फग्यार रूपिया करा में यह बास है पाड़े त्यार्सों को मिल टाड़ा यह सबसीडी देने की बाद गौवर्मेंट कहे थी मोधी सरकार ने 65 रूपे आ रहे हैं इस हमारे में तो 55 रूपे आता है तो आप देखिए कि यह दिल की बात सारे लोग बोले हैं सबका अपना विचार होता है कि इसको ठपा लगाएंगे देखना दिलचस्त यह होगा कि 10 मार्च को क्या होता है लगातार यह रिपोर्ट देते रहेंगे हमारे साथ बने रहे न्यू कि मैगजीन में हमारी इमैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर इसके अलावा रोज की ताजा ख़ब्रों के लिए हमारे यूट्यूब चानल को तुरन सब्सक्राइब करें